कश्मीर का कौन सा विकास हुआ? आम आदमी को रोटी सस्ती मिली कि नहीं? पेट्रोल सस्ता मिला कि नहीं? गैस सिलेंडर सस्ता हुआ कि नहीं? तीन सौ सत्तर हटने से जो एटमॉस्फेयर था देश का, क्या दिल्ली में धुंध अब नहीं लगने लगी?
भैया मेरी बात सुनिए, अरे यार चुप हो जाओ थोड़ा। देखिए नौजवान साथी, नौजवान युवा आप समझ चुके हैं कि सरकार को बदलना बहुत जरूरी है। जितना तो मजनू भी नहीं पिटा था लैला की सरकार में, उतना उतना नौजवान छात्र पिटा भाजपा की सरकार में।
बहुत बड़ी बात है ये कि जिस तरीके से ये ये अपने बेबाकी से बात रख रही हैं कि वो कहीं ना कहीं एक चुनौती हो सकता है इस lok sabha चुनाव में। जैसा कि इस समय हम गोलघर में हैं और आज की तारीख में नामांकन होने जा रहा है। इस नामांकन क्रम में इंडिया अलायंस की प्रत्याशी काजल निषाद ने अपना नामांकन किया है। साथ ही साथ भाजपा के जो रनिंग एम पी हैं रवि किशन जी, उन्होंने भी अपना दोबारा नामांकन किया है। आइए, जन अधिकार पार्टी के लोग हैं, क्या क्या कहिएगा इस मौके पे?
इस मौके पे इंडिया गठबंधन की सरकार बनने जा रही है और gorakhpur से काजल निषाद प्रत्याशी मई रवि किशन को पाँच लाख वोटों से मतलब जीत से दर्ज करने जा रही है काजल निषाद जी। जनता इसमें बदलने की मूड में हो चुकी है।
नहीं, रब
पाँच साल की सरकारों से चंदा चोर सरकार से अंत होना चाहती है। इंडिया गठबंधन सरकार पूरे भारत में बनने जा रही है।
आज आज भाजपा कह रही है कि हमने विकास किया है, हमने जो है कि अस्सी करोड़ लोगों को राशन दिया है।
अरे भाई अगर विकास किए होते तो आज उनकी जो रैलियां हो रही हैं उसमें गिन के पच्चीस पचास आदमी है और इंडिया गठबंधन में रैली हजार हजार की संख्या हो रही है। आप अगर मीडिया वाले सच्ची मीडिया दिखाए, सच्ची कवरेज करें और यहाँ की भीड़ देख के बता सकते हैं कि बीजेपी के कितने थे और इंडिया गठबंधन कितने लोग हैं, ये सत्य साबित हो सकती है।
नहीं, भीड़ से प्रत्याशी के जीत हार नहीं, प्रत्याशी का तो वोटिंग से होता है।
भीड़ ना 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 भीड़ बहुत बड़ा आदर्श करती है, भीड़ ही निश्चय करती है सरकार किसके साथ बनने जाए, किसके साथ गौरव जनता है। भीड़ बहुत बड़ा निर्णायक मोड़ होती है।
चलिए, क्या कहेंगे मैडम, महिला सुरक्षा को लेकर के क्या बताएंगे?
देखिए पत्रकार महोदय, सबसे पहले मैं आपको प्रणाम करती हूँ और आपके माध्यम से मैं इस सरकार को संदेश देना चाहती हूँ कि महिला सुरक्षा को लेकर आपने सवाल किया है। माननीय प्रधानमंत्री जी से मैं पूछना चाहती हूँ, आपने अपनी धर्मपत्नी को नहीं अभी तक सम्मान दे पाया तो बाकी महिलाओं को क्या सम्मान देंगे? माननीय सांसद जी से माननीय सांसद जी से मैं पूछना चाहती हूँ कि उनकी जो एक एक्स पत्नी जो पहले अफेयर रहा, उसकी पत्नी हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का डी एन ए टेस्ट के लिए दरवाजा खटखटा रही है, उसको आप नहीं सम्मान दे पाए तो gorakhpur की महिलाओं को क्या सम्मान देंगे?
बहुत सही, बहुत सही, ये क्या बहुत सही।
और काजल निषाद यहाँ से जीत रही हैं। अभी अभी आगाज हो गया है कि हवाओं ने भी रुख ये बता दिया है कि उन भाजपा का झंडा अपने डंडे से निकलकर नीचे गिर गया। हमारी प्रत्याशी नामांकन करने गई थी, अभी डर के मारे झंडा गिर गया। तो रवि किशन क्यों हम जीत रहे हैं, जीत रहे हैं।
नहीं, जैसा कि भाजपा बोल रही है कि सनातन धर्म का उत्थान हो रहा है, हमने राम मंदिर बनवा दिया, हमने लोगों को अस्सी करोड़ राशन दे दिया, क्या उसका प्रभाव नहीं पड़ेगा?
देखिए भैया सुनिए, राम मंदिर बनवा दिया तो क्या
एक एक एक
क्यों नहीं बात करती है?
क्या क्या माननीय जी ने राम मंदिर बनवाया?
एक एक
राम मंदिर सरकार ने बनवाया है। और जो मंदिर में, सुनिए, जो मंदिर में पैसा चढ़ता है वो आम जनता चढ़ाती है धन, वो भी सरकारी ट्रस्ट में जाता है। तो पैसा किसका हुआ? गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश से राम मंदिर बन रहा है।
चलिए, क्या कहेंगे आप? कुछ रोजगार, बेरोजगारी को लेकर बात करना थे
मैं यही कहना चाहता हूँ कि अगर अगर भाजपा सरकार अगर काम की है तो काम के दम पे वोट मांग के देखे। एक ये युवाओं को ये मंदिर और मस्जिद और इन सब चीज़ों में जो गुमराह करने का काम कर रही है, ये अभी युवाओं को समझ में आ गया है। और गांव की जो वो पढ़ी लिखी महिलाएं नहीं हैं वो भी इस बात को अब समझने लगी हैं। अब लोग अब क्यों मोदी जी क्यों घर घर पे जाके लिखवा रहे हैं मैं हूँ मोदी का परिवार, क्यों लिखवा रहे हैं?
यानी,
अपना परिवार तो संभाल नहीं पाए, अपना परिवार तो संभाल नहीं पाए, तो पूरा देश उनका परिवार कैसा हो गया।
देखिए भैया, भैया देखिए, एक मिनट शांति बनाए रखिए, हमरो दुकानदारी चले दो। सुनिए, भाजपा।
और आगे आइए सर, भाजपा कह रही है कि अब की बार चार सौ पार, क्या कहिएगा?
और समाजवादियों का नारा है अब की बार चार सौ हार, वो हारने जा रहे हैं, चार सौ चार सौ हारेंगे वो।
नहीं, ऐसा कहा जा रहा है कि इन्होंने धारा तीन सौ सत्तर हटा दिया, राम मंदिर बनवा दिया, अस्सी करोड़ लोगों को रोज, रोजगार दे रहे थे, क्या ये जनता इससे लुभावनी नहीं होगी?
आप बताइए, आपको खुद समाज में लग रहा होगा तीन सौ सत्तर हटी कि नहीं हटी। हटने के बाद देश का कौन सा विकास हुआ, क्या जाम नहीं लगने लगा? तो ऐसी चीज़ें करके जो भाजपा करना चाहती थी, जनता उसके उस भुलावे में अब आने वाली नहीं है। उनके तीन सौ सत्तर और बाकी चीज़ों पर, जुमलों पर वो आने वाली नहीं है। जनता ये जान गई है कि हारेंगे तभी संविधान बचेगा।
अच्छा, एक बात जो आप लोगों की तरफ से विपक्ष इंडिया अलायंस बार बार उठा रहा है कि अब की इनको सत्ता मिल गई तो ये संविधान बदल देंगे, आरक्षण खत्म कर देंगे, कुछ ऐसा है क्या?
ये भाजपा के नेता कह रहे हैं, तमाम उनके पूर्व सांसद, वर्तमान सांसद ये कह रहे हैं कि चार सौ दे दो क्योंकि संविधान बदलने के लिए चार सौ जरूरी है। ये उनके नेता कह रहे हैं, तब हम लोग कह रहे हैं, हम लोग अपने से थोड़ा कह रहे हैं।
तो क्या इस बार क्या मैसेज देंगे जनता? चूंकि काजल निषाद काफ़ी लंबे समय से यहाँ फाइट करती रही हैं और एक बार बार वो कह रहे हैं कि चौदह वर्ष का वनवास हम मैं काट रही हूँ, क्या जनता कितना लाइक कर रही है इस बार?
शिक्षा, स्वास्थ्य और सुरक्षा, तीन चीज़ की गारंटी लेकर के इंडिया गठबंधन समाज में आया है वोट मांगने। और ये तीनों चीज़ जनता ये समझ रही है कि अगर ये तीनों चीज़ नहीं रहेगी तो सब बिगड़ जाएगा।
भाजपा का जो एक बड़ा प्रश्न है इंडिया अलायंस को लेकर के कि ये एक ऐसा गठबंधन है, एक ऐसा बारात है जहाँ पे दूल्हा ही गायब है।
भाजपा में मैं समझता हूं कि इससे बड़ा गठबंधन है भाजपा का, उसमें बहुत ज़्यादा दल हैं भाजपा में। हमारे यहाँ इंडिया गठबंधन में बल्कि कम दल हैं और दूल्हा गायब नहीं है। हर दल के पास ऐसे लोग हैं, ऐसे नेता हैं कि उनमें से कोई भी देश की बागडोर संभालने में सक्षम है।
चलिए, धन्यवाद। और भी हमारे साथ कुछ लोग हैं, क्या बताएंगे इस मौके पे?
हमारे हमारे इंडिया गठबंधन की विजय सुनिश्चित है। ये भाजपा का चार सौ पार का नारा एक जुमला है और वो चालीस के पार नहीं जाएंगे।
चलिए, बड़ी बात ये कह रहे हैं कि भाजपा का नारा ये जुमला लग रहा, क्या जुमला है ये?
जी हाँ, जुमला तो वही है भैया, बता रहे हैं आपको।
क्या कैसे?
जो राशन जो, जो राशन फ्री में दिया जा रहा है और फ्री में ना देके शिक्षा फ्री में दी जाए तो लोग सवाल उठाएंगे, क्यों नहीं शिक्षा फ्री में दी जा रही है? शिक्षा भी तो फ्री है।
हाँ, शिक्षा कहीं ना कहीं निजीकरण की तरफ जा रही है, अब महंगी हो गई, व्यावसायिक हो गई।
तो जी हम चाह रहे हैं कि राशन जो फ्री में दिया जा रहा है लोगों तक शिक्षा भी उसी तरह से फ्री में पहुंचाया जाए। और हमारी सरकार आएगी, इंडिया गठबंधन की हो, इंडिया गठबंधन की अगर सरकार हमारी आएगी, हो सकता है शिक्षा भी फ्री में दिया जाएगा।
हाँ चलिए, क्या बता रहे हैं आप?
नरेंद्र मोदी जी जो जो बात कहते हैं, अमित शाह जी उसे खुद कहते हैं कि ये जुमला है। जैसे पंद्रह लाख की बातें जुमला निकली, काला धन लाने की बात जुमला निकली, स्वास्थ्य और सुरक्षा की सारी यहाँ उत्तर प्रदेश के स्वास्थ्य व्यवस्था फेल है। कोरोना में आपने देखा कि क्या क्या हुआ, और वैक्सीन ये इन्होंने लगा दिया जिससे लोगों को हार्ट अटैक, लोगों की मृत्युएं हो रही हैं। बताइए ऐसे सरकार को कैसे दोबारा सरकार में लाया जा सकता है?
चलिए, भाजपा जितना भी दावा कर रही है, कहीं ना कहीं विपक्ष इस बात को घेरने में लगता है कि सफल हो जाए, क्योंकि वो बोले कि इनके जो भी वादे रहे, जो भी नीतियाँ रहीं, वह एक जुमला ही साबित हुई हैं। कहेंगे कुछ इस पर जुमला है क्या ये?
आपको क्या लग रहा है, जब जनता बोलना शुरू कर दे तो यानी कि राजा कहीं ना कहीं कुछ गलत कर रहा है। आज जनता पूरी जोरों से ये बदलाव के मूड में है। जनता चाह रही है इस बार जो है नौजवानों को रोजगार देना, शिक्षा मुफ्त मिले, जिससे देश का विकास हो।
चलिए, ये तो आने वाले चुनाव के परिणाम की तारीख तय करेगी कि वास्तव में ये जो जनाधार दिख रहा है सड़कों पर, ये जो भीड़ दिख रही है लोगों की, वह कितना इंडिया अलायंस के साथ है। आप हमारे साथ बने रहें। खबर कैसी लगी इस पर अपनी राय और कमेंट्स ज़रूर दें।